हाय एवरीवन, मैं हूं Saba Alam and you are watching TechnicalShahzada. तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका कोई भी फाइल Google Drive से परमानेंटली डिलीट हो गया, मतलब आपने Google Drive से तो डिलीट किया ही किया, आपने ट्रेस और बिन ये सारे जगह से भी आपने डिलीट कर दिया, मतलब आपका फाइल जो है परमानेंटली डिलीट हो चुका है, तो उसको आप कैसे रिकवर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस पे मैंने एक वीडियो ऑलरेडी पहले बनाया था, कंप्यूटर से इजीली रिकवर हो जाता है, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, वो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में उसका भी मिल जाएगा, आई बटन में भी मिल जाएगा। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप मोबाइल से ही कैसे वो फाइल रिकवर कर सकते हैं। तो without wasting any time let's get into the video. तो गाइज अभी मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पे। यहाँ पे सबसे पहले चलता हूँ अपने Google Drive पे और आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो आप Google Drive में चार फ़ोटोज़ हैं, ये मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। और इन सारे फ़ोटोज़ को अभी हम डिलीट करेंगे परमानेंटली और आपको दिखाऊंगा रिकवर करके कि कैसे मोबाइल से आप Google Drive के परमानेंटली डिलीट फ़ोटोज़ को रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ईमेल आईडी भी दिखा देता हूँ कि ये वाला ईमेल आईडी लॉगिन है और इसके ड्राइव में ये सारा फ़ोटो है। तो ये मैंने आपको ईमेल आईडी भी दिखा दिया। तो अभी इन सारे फाइल को यहाँ से पहले डिलीट करते हैं और यहाँ से ये डिलीट हो चुका है। अब चलते हैं बिन में या ट्रैश में और यहाँ से भी इसको सेलेक्ट करके परमानेंटली डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देखो डिलीट फॉरएवर पे मैं क्लिक करता हूँ और फिर डिलीट फॉरएवर, तो ये हो गया परमानेंटली डिलीट पूरी तरीके से। तो गाइज अभी आप देख सकते हैं सारा फ़ोटोज़ परमानेंटली डिलीट हो चुका है इस ड्राइव से, यहाँ पे अभी कोई भी फ़ोटो नहीं है। तो अब मैं इन सारे फ़ोटोज़ को रिकवर करके दिखाऊंगा और आपको बताऊंगा Google Drive से आप परमानेंटली डिलीटेड फाइल्स को कैसे मोबाइल से ही रिकवर कर सकते हैं। तो सिंपली आपको क्या करना है, बैक जाना है और कोई भी ब्राउज़र खोल लेना है। ब्राउज़र खोलने के बाद आपको सिंपली इसके सर्च बार में आपको टाइप करना है support dot google dot com slash drive. ये टाइप करने के बाद आपको इंटर करना है। ये वाला लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी जाके आप इसको ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको इंटर करता हूँ और ये आपको इस वाले वेब पेज पे ले आएगा। और यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले आप देख लो वही वाला ईमेल लॉगिन है या नहीं है जिसको आपको रिकवर करना है जिसके Google Drive पे। तो ये दूसरा ईमेल है, तो मैं वो वाला ईमेल सेलेक्ट कर लेता हूँ जिससे मैंने फ़ाइल डिलीट की हैं जिसके Google Drive से। तो ये वाला ईमेल सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पहला जो चीज़ लिखा हुआ है लेट्स गेट स्टार्ट, और यहाँ पे tell us what you need help with. तो यहाँ पे आपको मतलब टॉपिक बताना है कि किस टॉपिक पे आपको हेल्प चाहिए। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ I have deleted my files by mistake and I want to recover it. ये मैंने टाइप कर दिया है, आप इसी टाइप का कुछ सिमिलर टाइप कर सकते हैं और सिंपली नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस टाइप के ऑप्शंस मिल जाएंगे जो सजेस्ट करेगा, बट आपको इनमें से किसी पे क्लिक नहीं करना है वरना ये घुमाता रहेगा आपको। आपको सिंपली अदर पे क्लिक करना है। अदर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिया जाएगा, इनमें से किसी को आपको सेलेक्ट नहीं करना है, जो भी रिकमेंडेड है। आपको सिंपली नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चैट का जो ऑप्शन है आपको उस चैट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको आपका फर्स्ट नाम दिखाएगा और आपसे कंफर्म करेगा कि यही आपका नाम है, तो सिंपली आपको यही छोड़ देना है। और उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट वन जो है, सेलेक्ट योर इशू, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप ये वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हो, मिसिंग और डिलीटेड फाइल्स। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको I have deleted my file by mistake, ये जो हमने पहले लिखा था वो ही है, इसको छोड़ देना है और आपको सबमिट करना है। सिंपली सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे एक चैट का ऑप्शन खुल जाएगा और यहाँ पे आपको चैट करना पड़ेगा इसके कस्टमर केयर से, सपोर्ट टीम से। तो थोड़ा सा टाइम लगता है कभी-कभी और कभी-कभी उसी टाइम जो है कनेक्ट हो जाता है। तो अभी ये कनेक्ट हो चुका है, अब हम इससे बात करेंगे थोड़ा। इसमें थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, बट अगर आपका फाइल इम्पोर्टेंट है तो आपको ये करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखो, hello there, may I have your name please. तो मैं वही नाम टाइप कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे टाइप करने के बाद आगे अभी देखते हैं क्या रिस्पॉन्स आता है। तो ये पूछ रहा है हाउ आर यू टुडे, तो गुड। और उसके बाद अभी देखते हैं क्या होता है। थोड़ा सा टाइम लगता है इस प्रोसेस में, बट आपका फाइल डेफिनेटली जो है रिकवर हो जाएगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ, अपना क्वेश्चन दोबारा से लिख देता हूँ।
तो यहाँ पे मैंने लिखा है can you tell me how to recover permanently deleted file from my Google Drive with Android mobile. तो यहाँ पे सिंपली आपको इंटर करना है और ये आप अभी देखिए क्या रिस्पॉन्स आता है इसका। तो इसने लिखा है see no worries, I can check all my resources here, see if you can still recover your deleted file. I just need to ask a few question for, for us to know how can I recover them. Okay, तो सिंपली ओके पे ओके लिखना है। अभी ये कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछेंगे तो आपको उनका रिप्लाई करना है अपने हिसाब से। तो देखते हैं क्या क्वेश्चन ये पूछता है या पूछती है जो भी है उस side. May I know first what type of file that you have deleted. तो मैं बोलता हूँ इमेज था वो, तो इमेज लिख दिया मैंने। क्योंकि हम लोग चैट कर रहे हैं तो थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है उसको रिस्पॉन्स देने में, मुझे रिस्पॉन्स देने में। थैंक्स फॉर कंफर्मिंग। अभी आगे क्या बोलती है देखते हैं। May I know also where did you deleted those image, Google Drive. हाँ, तो Google Drive टाइप कर देते हैं। ये क्वेश्चन डिफरेंट भी हो सकता है आपके केस में, बट ऑलमोस्ट सिमिलर ही होगा। तो आपको जो उस टाइम सही लगे वो आप बता सकते हो इनको, ठीक है। हाँ, एक और चीज़, ये जो रिकवर होता है वो एक फिक्स टाइम के अंदर ही होता है, मतलब ऑलमोस्ट एक महीने या ट्वेंटी एट डेज़ का टाइम होता है, उसके अंदर ही आपको रिकवर करना होता है, उसके बाद वो रिकवर नहीं हो सकता। तो इसका ध्यान आप रख लेना। I see, may I know also if those image were originally uploaded on the Google Drive drive storage using the Google account. तो सिंपली यही अकाउंट था मेरा, तो यस करना है और सेंड कर देता हूँ यस, यही अकाउंट था मेरा और इसी पे अपलोड हुआ था वो photos. Thanks for confirming, did you share the image image to other users before you delete it. तो मैं बोलता हूँ नो, मैंने किसी को शेयर नहीं किया था। तो ये पूछ रहे when did you deleted those file on the storage Google Drive. तो आज ही मेरे से डिलीट हुआ है, तो मैं लिख देता हूँ टुडे।
I just want to let you know whenever something is removed from trash it's also deleted from our server after a set amount of time. इसने कितने अमाउंट ऑफ टाइम है वो डिस्क्लोज नहीं किया, बट इसने बोला है कि एक अमाउंट ऑफ टाइम के बाद वो जो है डिलीट हो जाता है हमारे सर्वर से भी। But no worries, we can still try as I have been given access to a tool that would allow me to recover file if they have been deleted within a certain time frame on Google Drive Trash. तो ये बोल रहे हैं कि उसके पास एक टूल है जो कि वो चला करके फाइल रिकवर कर सकते हैं, लेकिन वो सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम के अंदर डिलीट हुआ होगा तभी। तो Google values your privacy, that's why we can't see any details of your file, so I can't guarantee that the use of this tool will recover the file that you missing because I can't handpick which file I can recover. But is it okay if I run it to attempt to recover your file? तो ये बोल रहे हैं कि मैं हैंड पिक मतलब चुन करके वो फाइल आपको नहीं दे सकती, मैं, मेरे पास एक टूल है वो मैं रन कर सकती हूँ। तो सर्टेन अमाउंट ऑफ टाइम में अगर जो भी फाइल रिकवर हो, डिलीट हुआ होगा वो, वो जो है रिकवर हो जाएगा। तो गारंटी नहीं ले सकते कि वो वाला फाइल रिकवर हो जाएगा, बट वो, वो टूल यूज़ करेंगे और आपका जो भी फाइल डिलीट हुआ होगा उसको रिकवर करने का ट्राई करेंगे। तो इसने आपको सिंपली बोलना है ओके या यस, और उसके बाद आपको इसने बोला all right please give me three to five minutes to run recovery tool on your Google Drive storage. तो अभी ये आपके Google Drive स्टोरेज पे वो रिकवरी टूल जो है चलेगा, उसमें तीन से पाँच मिनट लग सकता है चलाने के बाद, और वो फाइल रिकवर होने में मतलब अड़तालीस घंटे तक लग सकता है अगर आपका फाइल बड़ा है। हमारे केस में तो इमेज है तो वो जल्दी हो जाएगा, बट अगर बड़े फाइल्स हैं तो चौबीस घंटे तक लग सकता है कम्प्लीटली रिकवर होने में। तो अभी इसने बोल दिया है तीन से पाँच मिनट, तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। Thanks for waiting, I already run the recovery tool, you may see files coming back. However, it may take up to 48 hours for all the files to appear in your original location of your Google Drive storage. But you may check your Google Drive and see if you are able to have a visibility on the file that was deleted, or you can view them On the activity panel please go इतना इतना। तो इसने जो है रिकवरी टूल आपके उस पर चला दिया है। अब आपको चेक करना है कि फ़ाइल आया कि नहीं आया। इसमें अड़तालीस घंटे तक लग सकता है अगर फ़ाइल आपका बड़ा हो साइज़ में। तो अभी सिंपली आपको क्या करना है, Google Drive पे जाना है और यहाँ पे एक बार रिफ़्रेश करना है। देखते हैं कि फ़ाइल आया कि नहीं आया। तो अभी जो है एक फ़ाइल आया है मेरे इसमें, जो कि मैंने पहले डिलीट किया था। अभी थोड़ी देर में और भी फ़ाइल आ जाएगा, तो थोड़ा सा जो है हमें वेट करना पड़ेगा। तो गाइज आफ्टर फ्यू मिनट जब मैंने Google Drive पे आके इसको रिफ़्रेश किया फिर से, तो यहाँ पे वो सारा फ़ाइल जो है रिकवर होके आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है फ़ाइल, और ये तो पीडीएफ है जो मैंने पहले ही डिलीट किया था, और ये वाला, ये वाला और ये आप देख सकते हो सारा फाइल जो है आ चुका है, वही ईमेल आईडी आप देख सकते हो। तो इस तरह से आप जो है अपने फाइल को Google Drive पे अगर परमानेंटली डिलीट हो गया है तो उसको आप रिकवर कर सकते हो अपने मोबाइल से ही। तो गाइज़ मुझे उम्मीद है आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। और अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे अभी तक फॉलो नहीं किया तो जाके फटाफट से मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। Thank you very much for watching this video. मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।